हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं sandhya Rajpoot, hindi प्रवक्ता, hindi विभाग, PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE, Panari, Lalitpur. दोस्तों, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपनी पढ़ाई को जारी रखने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, यह टॉपिक बीए फर्स्ट ईयर के प्रथम प्रश्न पत्र के लिए बहुत ही आवश्यक एवं महत्वपूर्ण और उपयोगी है। आज का जो हमारा टॉपिक है वह है माड़ोगढ़ की लड़ाई। पिछले तीन वीडियो में हम इस माड़ोगढ़ की लड़ाई के बारे में चर्चा कर चुके थे और जो बाकी चर्चा शेष रह गई थी वह आज इस पार्ट फोर में चर्चा करेंगे। दोस्तों, यह काव्यश्री नामक किताब के प्रथम पार्ट माड़ोगढ़ की लड़ाई और आलाखंड से लिया गया है और इसके रचयिता jankavi jagnik हैं। दोस्तों, तो क्या होता है, माड़ोगढ़ में जब राजा, राजकुमार उदयन और माहिल राजा के पुत्र अभय का युद्ध होता है तो उसी युद्ध का वर्णन इस माड़ोगढ़ की लड़ाई में किया गया है। तो यहाँ क्या होता है, जब राजकुमार उदयन शिकार खेलने के लिए जंगल में जाते हैं तो शिकार खेलते हुए वह उरई के राजा माहिल के बगीचे में पहुँच जाते हैं और जिस शिकार का वो पीछा कर रहे थे वह शिकार तो खो जाता है, लेकिन माहिल राजा के शिकार यानी माहिल राजा का जो हिरणा वहाँ घूम रहा था उनके बगीचे में, उसका शिकार राजा उदयन कर देते हैं। तो इस प्रकार से जब वहाँ का माली यह शिकायत राजा से कहता है तो राजा माहिल ने अपने पुत्र अभय को आक्रमण करने के लिए या उनको पकड़ने के लिए जिसने उनके हिरणे को मारा है उसको पकड़ने के लिए भेजते हैं। तो क्या होता है, जैसे ही अभय सिंह अपने जवानों के साथ या अपने सैनिकों के साथ अब उन उदय सिंह से लड़ने के लिए जाते हैं तो क्या होता है, ढाल को जड़गा ऐसो मारो अभय गिरे भूमि भर रहा है। जैसे ही उनका युद्ध शुरू हो जाता है तो राजा उदय सिंह ने अभय के लिए अपने ढाल का ऐसा जड़गा दिया कि वहीं पर वो गिर गए। कूद बछेड़ा थे भी आयो जह को ना उदयचंद राय, जिनका उदयचंद नाम है तो वह उनका और उनका बछेड़ा दोनों ही उनको बहुत मारते हैं। सम के अभय उठ ठाड़ो भव, सहम कर और संभल कर अभय सिंह जैसे ही खड़े हो जाते हैं तो औ उदयन पर ठोकी ताल और उदयन पर एक ताल ठोक देते हैं। जैसे ही ताल वो ठोकते हैं तो हाथ बड़ो बहु घरनते नर अभय कोल्हू उठाई। जिस प्रकार से एक कोल्हू के थके हुए बैल को उठाते हैं, उसी प्रकार से राजकुमार उदयन ने उस अभय को उठाया। ऐसी पटकी दई अभय की और उठाकर जैसे ही आराम से उसको उठाया, उसी तेज़ी से ऐसी पटकी दई अभय धरनी गए भर रहा है। अभय धरनी पर बहुत बुरी तरीके से गिर गए या पटक दिया। बाहें टूट गई नर अभय की, संगी भाजे जान बचाए। जब उन्होंने पटका तो उस अभय की बाह टूट जाती है या उनकी एक भुजा टूट जाती है। उस टूटी हुई भुजा को देखकर उनके साथ में जो सैनिक आए थे, वो या जवान आए थे वो तो वो सारे साथी उनके भाग जाते हैं। यह गति देखी जब अभय की, जब उन्होंने अपने अभय की यह गति देखी तो उदयन हिरना लय उठाए। उस उदयन ने, राजकुमार उदयन ने अपने हिरणे को उठाकर अपने घोड़े पर रख लिया। हिरन लाद के रस बेंदुए पर महुए चले उदय सिंह राय। उस हिरणे को अपने घोड़े पर बांधकर महुए की ओर उदय सिंह चल देते हैं। माली भाजो फिर बगिया से उस माहल तिर पहुंचो जाए। फिर वही माली यह दशा देखकर राजा माहिल के यहाँ फिर से पहुँच जाते हैं और हाल बताया जब अभय को और अपना हाल बता दिया अभय का। जब उन्होंने यह हाल बताया तो माहिल सोच सोच कर रह जाता है कि ऐसा कौन हो सकता है जो हमारे इतने योद्धा अभय को भी परास्त कर देता है। माहिल पहुँचे फुलबगिया में, देखो हाल अभय सिंह क्यार। जैसे ही वह फुलबगिया में अपने बगीचे में या अपने युद्ध भूमि में पहुँचते हैं तो राजा माहिल ने अपने अभय सिंह की हालत को देखा तो और उस टूटी हुई बाह को देखा, महलन उन्हें दयो पहुँचाए तो बहुत ही दुखी हुए और उनकी मरम्मत करने के लिए या उनकी दवा दारू करने के लिए महलों में भेज दिया। माहिल सोचूं अपने मन में, करता कहाँ रची करतार। माहिल सोचता है अपने मन में कि कर्ता ने यानी विधाता ने ऐसी रचना कहाँ की होगी। मुझे तो लगता है कि मैं ही सर्वश्रेष्ठ योद्धा हूँ और मेरा पुत्र ही सर्वश्रेष्ठ योद्धा है। इस संसार में मुझसे बड़ा या मुझसे ताकतवर तो कोई है ही नहीं। विधाता ने यह रचना कब कर दी होगी? जो रहो महुबे मेरे बाप को चंदेल ने लयो छिनाए। यह मेरे बाप का, यह मेरे बाप का महोबा था जो चंदेल राजाओं ने मुझसे छीन लिया था। बखत बने की सब बातें हैं, बैठे राज करत परमाल। जो पहले हमारा राज हुआ करता था वह चंदेल राजाओं ने छीन लिया था और अब उस पर परमाल राजा राज कर रहा है। ओछी जात बना फर वाले कलहा दस राज के लाल। और यह उदयन ओछी जाति का बड़ा ही बड़ा बना फिरता है, यह बहुत ही ओछी जाति का है, कलहा दस राज का पुत्र है।
भोरू होत खन रार मचावई, उरई रहबो करई हराम। हमारा उरई में रहना इन लोगों ने हराम कर दिया है। हम उरई में भी, हम छोटे से स्थान पर रहकर भी उनके कारण अच्छे से नहीं रह पाते। चुगली करी हाँ वह महुए यहाँ, ऐसी आगे दिए लगाएँ। और महुए की, महुए नाम नामक नगर की बहुत चुगली होती है और ऐसी आग लगा दी है कि बड़े लड़ैया जो दियन है, कहना लेत बाप को नाव। जो उदयन के बड़े लड़ैया बने फिरते हैं, बहुत लड़ने वाले बने फिरते हैं, इनसे इनका बाप का नाम पूछेंगे तो बताएँगे नहीं। अपने आप को योद्धा बताते हैं, लेकिन बाप का नाम लेने से घबराते हैं, क्योंकि बाप तो बहुत ही ओछी जाति का है। जो चढ़ जई हैं गढ़ माड़व पे, ज़िंदा एक बचन को नाव। जो हम माड़वगढ़ पे चढ़ जाएँगे, जैसे ही हम माड़वगढ़ पर लड़ाई करेंगे तो एक भी ज़िंदा नहीं बचेगा। ऐसा सोचते हैं राजा माहिल। माहिल कहता है, जो हमने माड़ोगढ़ पर लड़ाई कर दी तो एक भी इंसान ज़िंदा नहीं बचेगा। जहीं विचारत माहिल ठाकुर, मन मह बहुत गए हर्षाए। ऐसा विचारते हुए कि हम माड़ोगढ़ पर लड़ाई करेंगे, इतना सोचते हुए उनका मन बहुत ही हर्षित हो गया, बहुत ही प्रसन्न हो गया कि हाँ अब हम अब हम माड़ोगढ़ पर लड़ाई करेंगे और उसको छीन लेंगे। राजा परमाल को उससे ह्रस्त कर देंगे। लिल्ली घोड़ी का मंगवाया तहीं पर फांद भई असरार। फिर इसके बाद उस राजा माहिल ने अपनी लिल्ली घोड़ी को मंगवाया, क्योंकि उनकी घोड़ी का नाम लिल्ली था। तो उन्होंने अपनी लिल्ली घोड़ी को मंगवाया, तहीं पर फांद भय असवार, उसी पर वो फांद कर, उसी पर वो बैठकर सवार हो गए। राह पकड़ लई गढ़ महुए की, पहुँचे चंदेला दरबार, और उन्होंने उस रास्ते को पकड़ लिया जो रास्ता माड़ोगढ़ के लिए, उस महुए के लिए गया था। पहुँचे चंदेला दरबार, और वो चंदेला दरबार में पहुँच गया। यानी चंदेल राजा जो थे, जो राजा परमाल हैं वो चंदेल वंश के हैं। तो चंदेल वंश का जहाँ दरबार था, यानी जहाँ माड़ोगढ़ का दरबार था, वहाँ पर यह माहिल राजा पहुँच जाते हैं। दोस्तों, यह आल्हा खंड का बहुत ही एक महत्वपूर्ण टॉपिक है माड़ोगढ़ की लड़ाई, इसलिए बीए फ़र्स्ट ईयर के सिलेबस में माड़ोगढ़ की लड़ाई के लिए रखा गया है। और यह टॉपिक कविवर jankavi jagnik द्वारा रचित है। दोस्तों, ये jankavi jagnik Kalinjar के राजा चंदेल राजा परमादिदेव यानी परमाल जिनका समय ग्यारह सौ पैंसठ से तेरह सौ, ओ सॉरी, बारह सौ तीन ईस्वी तक रहा। उनके आश्रय कवि थे। जिन्होंने परमाल के समांत और सहायक महोबा के आल्हा उदल को नायक मानकर आल्हाखंड नामक ग्रंथ की रचना की, जिसे लोक में आल्हा के नाम से प्रसिद्धि मिली। इसे जनता ने इतना अपनाया और उत्तर भारत में इसका इतना प्रचार हुआ कि धीरे धीरे मूल काव्य संभवतः लुप्त हो गया। विभिन्न बोलियों में इसके विभिन्न स्वरूप मिलते हैं। अनुमान है कि मूल ग्रंथ बहुत बड़ा रहा होगा। अठारह सौ पैंसठ में फर्रुखाबाद के कलेक्टर सर चार्ल्स इलियट ने आल्हाखंड नाम से इसका संग्रह कराया, जिसमें कन्नौजी भाषा की बहुलता है। आल्हाखंड जनसमूह की निधि है।